परिवार्ट था मित्रों के साथ अच्छा समय वितीत होगा कामकाज अच्छे स्तरका बना रहेगा चुस्ती फुर्ती भी हर तरह से देखने को मिलेगी पंतू, खर्चे पे थोड़ी लगाम लगा करके रखे जाना खर्च होगया तो टेंशन भी हो सकती है ग्रैशब राशी वाले अगर आज अपने स्वास्ते का थोड़ा ध्यान रखके चलते हैं तो दिन बहुत ही उत्ता कामकाज में हर तरह की सफलता प्राप्त होगी मन में नया जोशोच चुस्ती फुर्ती वो भी बनी रहेगी और माता पिता की तरफ से भी अच्छा स्ने प्राप्त होगा मित्वन राशी मित्वन राशी वालों के लिए भी दिन ठीक ठाक है शिक्षा के क्षेतर में मनवानशे सफलता प्राप्त होगी कामकाज अच्छे स्तर के चलेंगे और सभाव में एक अच्छी गंभीरता देखने को मिलेगी जिससे आप अच्छी इज़त कमा सकते करक राशी करक राशी वालों के लिए आई दिन बहुत ही शुब है आज जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता मिलेगी मित्रों के साथ में अच्छा समय व्यतीत होगा परवारिक सुख भी बहुत अच्छा बना रहेगा और शुब समचारों की परधानता रहेगी सिंग राशी सिंग राशी वालों के लिए अपने लिए तो दिन उत्तम है आप जो भी आशामन में करेंगे वो पूरी होगी दो परिवार के में किसी का स्वास्ते भी खराब हो सकता है और परिवार की तरफ से ही कोई मांसिक पनाव उत्पन हो सकता है कन्याराश कन्याराशी वालों के लिए आज दिन बहुत उत्तम नहीं है अगर आज आपको कही पर भी बाहर ये खर्ड में किसी मंगल कारे के अंदर जाना पड़े तो थोड़ा सैयम बना करकर रखे क्योंकि बेमत्रब का किसी के साथ में वाद विवाद उत्पन हो करके आपके उपर औरोप के हालात बन सकते हैं और घर में भी किसी का स्वास्ता है खराब दो सकते हैं तुला राश्य तुला राश्य वालों का भी आज जिन उत्तम है कामकाजमे सहकर्मियों के साथ आलमेल अच्छा बना रहेगा आज आपका परभाग दूसरों पर बहुत ही उत्तम पड़ेगा और परिवार के लोगों के साथ में भी अच्छे हलाप आपके बने रहेंगे व्रश्चिक राश्य व्रश्चिक राश्य वालों के लिए आज आराम का दिन है क्योंकि परिवार के सर्वस्यों से हरतरा का सयोग तो पाक होगा ग्रस जीवन भी बिलको समान्या होगा चन्तु शरीर में अलस्या की परधानता बनी जाएगी पड़ाई लिखाई करने वाले बच्चों का पड़ाई लिखाई में पूरी तरह से मन नहीं लगेगा धनो राशी धनो राशी वालों का आज का दिन बड़े बुजोगों के साथ मेल मिलाप के लिए बहुत उत्तम है उनका शिवा प्राप करने के लिए हर तरह से उत्तम है पन्तू बढ़ते दिन के साथ में करोट की मात्रा जला बढ़ सकती है जिसके कारण बेवज़ा की वाल विवाद उत्तम हो सकते है और अपने स्वास्ते पर भी इसका बुरा असर हो सकता है तो इसलिए आज सहीम से दिन निकाले अच्छा रहे मक्का राशी मक्का राशी वालों के लिए कामकाज के लिए ठीक ठाक दिन है प्रंतो अगर हो सके तो आज यात्राओं का प्रोगर्म बिलकुल न बनाएं क्योंकि उसमें किसी भी परकार की अनुहोनी घटना घटित होने का अंदेशा है स्वास्ते को लेकर के भी कोई चिंता बन सकती है और जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं उनको आशान रूप सफलता दिखाई नहीं दे रही आज कुम राशी के बच्चों के लिए तो दिन ठीक ठाक है कि हर तरह से उनकी पढ़ाई लिखाई के लिए उनके खेल कुद के लिए प्रन्तु कुम राशी के जो व्यसक है किसी से भी विवाद भारी पड़ सकता है बेमद्द के अरूप लग सकते हैं और आथिक परशानियां भी सता सकते हैं मीन राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत ही उत्ता हैं परिवार की तरफ से हर संबाव साजता प्राप्त होगी आप अपनी जिम्मेवारियां अच्छी तरह से निभाने में सफल होगे और आप जो भी कार्या करेंगे उसमें आज आपको सफलता प्राप्त होगी